दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि HDFC Bank NetBanking के द्वारा हम जो है Exicom Tele Systems का जो आईपीओ है वो आईपीओ में किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा कि किस तरह से हम जो है HDFC Bank NetBanking के द्वारा जो है आईपीओ अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें, वीडियो में बताए हुए स्टेप्स को जो है फॉलो करते हुए आप भी जो है HDFC Bank NetBanking के द्वारा Exicom Tele Systems का आईपीओ अप्लाई करें। HDFC Bank NetBanking के द्वारा कोई भी आईपीओ अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है कि आपके पास चाहे फ़ोन हो या फिर लैपटॉप हो, इसका सर्च बॉक्स को ओपन करना है। सर्च बॉक्स में जाके हमारे को सबसे पहले HDFC Bank NetBanking को ओपन कर लेना है। यानी हम जो है ये आईपीओ अप्लाई करेंगे, ये जो है नेट बैंकिंग के द्वारा ओपन करेंगे। तो सबसे पहले आपको जो है HDFC Bank की जो नेट बैंकिंग है, नेट बैंकिंग को ओपन कर लेना है, उसमें जो पेज है वो ओपन कर लेना है। तो ये ईजी प्रोसीजर है। नेट बैंकिंग को ओपन करना है, इसमें जो भी आपने यूजर आईडी या पासवर्ड यानी इसमें जो कस्टमर आईडी सेट कर रखी है, इस तरह का पेज आ जाएगा। कस्टमर आईडी डाल देनी है। कस्टमर आईडी अगर किसी कारणवश आप भूल गए हो तो इसमें ऑप्शन दिया हुआ है फॉरगेट कस्टमर आईडी, यहाँ से आप जाके कस्टमर आईडी को जो है वापस रीसेट कर सकते हो। तो कस्टमर आईडी डालना, कस्टमर आईडी डालने के बाद नीचे जो कंटिन्यू का ऑप्शन दिया हुआ है इसको आपको कंटिन्यू कर देना है। जैसे ही आप कस्टमर आईडी डाल के कंटिन्यू करोगे, कंटिन्यू करते ही इसमें जो नीचे चेक बॉक्स एक दिया हुआ है जिसमें आपको जो है पासवर्ड या पिन जो भी आपने सेट कर रखा है वो डाल के और इसमें लॉगिन हो जाना। लॉगिन करने के बाद आपके सामने जो है इस तरह का जो है पेज खुल के शो हो जाएगा। तो इस पेज में कई ऑप्शन दिए हुए हैं आपका accounts, fund transfer, bill pay and recharge, card, demat, mutual fund, insurance. यानी इस पेज से द्वारा आप जो है और भी अगर कोई काम करना चाहते हो तो कर सकते हो। अकाउंट के ऑप्शन में सबसे पहले आपको जो आपका बैलेंस है वो बैलेंस शो कर देगा, तो आप यहाँ से जो है बैलेंस भी अपना देख सकते हो। अभी जो है आईपीओ अप्लाई करने के लिए तीन ऑप्शन दिए हुए, ट्रांजेक्ट, इंक्वायरी और रिक्वेस्ट। हमारे को जो है रिक्वेस्ट वाले ऑप्शन के ऊपर जो है इसमें क्लिक कर देना है। जैसे ही आप रिक्वेस्ट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे, कई सारे ऑप्शन आपके सामने जो है इसमें खुल के शो हो जाएंगे। तो आपको इसको जो है ऊपर की तरफ स्क्रॉल कर लेना है, यानी आपको जो है इसमें फुल्ली जो है ऊपर की तरफ स्क्रॉल कर लेना है और सबसे नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा IPO oblique right issue new. तो IPO oblique right issue new के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे इसमें आपको जो है सेलेक्ट एंड अकाउंट, यानी आपको जो है एक अकाउंट जो आपका HDFC का अकाउंट है वो अकाउंट आपको यहाँ से जाके इसके ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद उस जो अकाउंट है उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो इसके ऊपर इसके सामने जो क्लिक का ऑप्शन है यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। आपका अकाउंट नंबर, आपका ब्रांच कहाँ पर शो कर देगा, इसको आपको जो है इसके बाद में इसको कंटिन्यू कर देना है। जैसे ही आप इसको कंटिन्यू करोगे, कंटिन्यू करते ही आपके सामने आपका जो अकाउंट नंबर है वो शो कर देगा, आपका नेम यानी बैंक होल्डर का नाम शो कर देगा, इसके बाद में आपका पैन कार्ड नंबर ये शो कर देगा। तो ये आपको एक बार चेक कर लेना है। नीचे जो चेक बॉक्स बना हुआ है I have read and accepted the terms and condition, इसके ऊपर आपको टिक करना है और आपको इस पेज को जो है नीचे जो कंटिन्यू का ऑप्शन दिया हुआ है इसको आपको कंटिन्यू कर देना। जैसे ही आप इसको कंटिन्यू करोगे, कंटिन्यू करते ही इस तरह का जो है net banking dot H D F C dot com से इसको कहे please note by clicking OK your H D F C net banking session will expire and you will be automatically redirected to third party website. यानी जैसे ही आप इसको परमिशन दोगे ओके करके, जो है आपको एक दूसरी साइट के ऊपर जो है रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा जो H D F C securities की है, वहाँ से जाके हम जो आईपीओ का प्रोसेस है वो H D F C securities के द्वारा करेंगे। तो जैसे ही आप करोगे इस तरह का पेज आ जाएगा। इसमें welcome to your online IPO and right issue system. तो इसमें जो पहला ऑप्शन दिया है I want to apply for IPO issue, इसके ऊपर आपको जो है टिक कर देना है। जैसे आप टिक करोगे, टिक करने के बाद में इसमें जो नीचे ऑप्शन दिया हुआ है आपको सबमिट का, तो सबमिट के ऑप्शन के ऊपर इसमें क्लिक कर देना है। HDFC bank जो है NetBanking के द्वारा आप बहुत ही आसानी से जो है आईपीओ जो है अप्लाई कर सकते हो, चाहे कोई भी किसी भी कंपनी का आईपीओ क्यों ना हो। तो इसके बाद में आपको सबमिट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करते ही एट प्रेजेंट में जो जो आईपीओ अभी ओपन हो रखे हैं पूरे के पूरे आईपीओ यहाँ पर जो है शो कर देगा। तो सबसे पहले इश्यू नाम यानी आईपीओ कंपनी का नाम क्या है वो शो कर देगा, इश्यू टाइप किस टाइप का है, इसके बाद में प्राइस बैंड यानी जो प्राइस है आईपीओ का वो शो कर देगा, लॉट साइज आईपीओ का लॉट साइज क्या है वो शो कर देगा, start date end date show कर देगा, प्रोस्पेक्टस यहाँ पर आप इसको डाउनलोड करके अगर आपको इसके रिगार्डिंग जो है पढ़ना है कुछ और भी कंपनी के बारे में अगर ज़्यादा आपको पढ़ना है तो वो भी कर सकते हो। इसके बाद में अप्लाई यानी आपको अप्लाई कर देना। तो जैसे ही आप अप्लाई के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करते ही इसमें आ जाएगा A S B A application supported by blocked amount, this ensure that the retail investor fund leave his bank account only upon allocation of share in public issue. दोस्तों इसका कहने का मतलब है कि जो आप जैसे ही आईपीओ को अप्लाई करोगे, अप्लाई करते ही आपका जो बैंक में जो पैसे हैं वो आपके ब्लॉक कर दिए जाएंगे, यानी उस पैसे को आप जो है यूज नहीं कर पाओगे। अगर आपको आईपीओ मिल गया तो ठीक है, वो आपके डीमेट अकाउंट में जो है शेयर ट्रांसफ़र हो जाएंगे। अगर आपको आईपीओ जो है नहीं मिला तो वो आपका जो पैसा ब्लॉक हो रखा है वो वापस जो है अनब्लॉक कर दिया जाएगा। तो इसमें आपको जो है ओके करके और ये जो है इसकी आपको परमिशन देनी है। तो इसमें जो ओके का ऑप्शन है उसके ऊपर आपको जो है जैसे ही आप जो है ए एस बी ओ को ओके की परमिशन दोगे, आपके सामने जो है नेक्स्ट पेज खुल के इस तरह से शो हो जाएगा। तो जिस भी आई आईपीओ आप अप्लाई करना चाह रहे हो वो आईपीओ का यहाँ पर जो है नेम शो हो जाएगा। इसके बाद में आपकी कुछ पर्सनल डिटेल्स जो है बैंक के द्वारा यहाँ पर जो है ऑटोमेटिक जो है आ जाएगी। HDFC securities की वेबसाइट जो है के ऊपर आपकी डिटेल जो है शो हो जाएगी। तो सबसे पहले अप्लीकेंट का नाम, आपका नेम शो हो जाएगा, पैन कार्ड नंबर, आपका जो पैन कार्ड का नंबर है वो शो हो गया, कैटेगरी जो है इंडिविजुअल, बैंक अकाउंट नंबर, ये आपका पूरा का पूरा डिटेल जो है यहाँ पर शो कर देगा। जिस भी आईपीओ को अप्लाई करना चाह रहे हो उस आईपीओ का जो है नाम शो कर देगा। उस अभी उस आईपीओ की डिटेल्स भी आपको पूरी की पूरी जो है साइड में आपको उस आईपीओ का जो डिटेल है वो भी आपको पूरी शो कर देगी। सबसे पहले टाइप यानी आईपीओ किस टाइप का है, आईपीओ का प्राइस बैंड क्या है, इसके बाद में रिटेल इन्वेस्टर वैल्यू यानी रिटेल इन्वेस्टर जो है इसमें जो है मैक्सिमम और मिनिमम कितना अमाउंट इन्वेस्ट कर सकते हैं, एच एन आई इन्वेस्टर जो है इसमें कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा यानी मिनिमम और मैक्सिमम कितना इन्वेस्ट कर रहे हो, लॉट साइज क्या है, इश्यू कब तक है, यानी पूरा का पूरा आपको जो है इसमें शो कर देगा। अभी इसी पेज को आपको जो है ऊपर की तरफ स्क्रॉल कर लेना। जैसे ही आप पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करोगे इसके बाद में यहाँ पर इस तरह का फॉर्म आ जाएगा। इसमें अप्लीकेंट का नाम यानी आपका नाम जो है यहाँ पर ऑटोमेटिक आपको फिलअप करने की जरूरत नहीं, ऑटोमेटिक यहाँ पर आपका नाम शो कर देगा। नीचे सेकंड में पेन, आपका जो पैन कार्ड का नंबर है वो पैन कार्ड का नंबर आपको ऑटोमेटिक शो कर देगा। इस, इसके बाद में डेट ऑफ बर्थ यानी डेट ऑफ बर्थ आपका जो कैलेंडर का बॉक्स बना हुआ है इसके ऊपर क्लिक करके आपको मैन्युअली इसमें जो है आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो फिलअप करनी होगी और अप्लीकेंट का नाम और पेन नंबर आपको जो है इसमें ऑटोमेटिक ही शो कर देगा। आपको कुछ भी नहीं करना, बस डेट ऑफ बर्थ आपको जो है कैलेंडर के बॉक्स पर क्लिक करके मैनुअली इसमें फिलअप करना है। इसके बाद में इसमें आगे की तरफ डिपॉजिटरी, डिपॉजिटरी का मतलब होता है दोस्तों कि आपका जो है डीमेट अकाउंट एनएसडीएल में है या सीडीएसएल में है। तो सबसे महत्वपूर्ण ध्यान रखने वाली बात यही है कि आपको ये पता होना चाहिए कि आपका जो डीमेट अकाउंट है वो एनएसडीएल में है या सीडीएसएल में, जिसमें भी है उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना। इसके बाद में डीपी नेम, डीपी नेम में आपका डीमेट अकाउंट जिस ब्रोकर के साथ है उसका नाम यहाँ पर फिलअप कर देना है। तो आपको अगर कोई भी क्यूरी हो डीपी नेम में या आपका डीमेट अकाउंट सीडीएसएल में है या एनएसडीएल में है तो आप कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हो, मैं आपको कंफर्म कर दूंगा कि डीमेट अकाउंट जो है किस में है और डीपी नेम आपका क्या है। दोस्तों इसमें गलती बिल्कुल भी नहीं करना है, नहीं तो आपका जो है ये पैसे भी आपका अमाउंट भी ब्लॉक हो जाएगा और जी लास्ट टाइम में जाके आपका जो है ये रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसके बाद में डीपी नेम और जो है बेनिफिशरी अकाउंट नंबर। तो दोस्तों अगर आपका ये जो है डिपॉजिटरी एनएसडीएल में है तो डीपी नेम में जो आपका डीमेट अकाउंट है उसके आठ फर्स्ट के डिजिट डीपी नेम में आएंगे और लास्ट के जो डिजिट है वो बेनिफिशरी अकाउंट नंबर के ऑप्शन में आपको फिलअप करने हैं। अगर आपका जो है डीमेट अकाउंट सीडीएसएल में है तो डीपीआई, डीपीआईडी का ऑप्शन है, इसमें कुछ भी फिलअप नहीं करना है। बेनिफिशरी अकाउंट नंबर का जो ऑप्शन दिया हुआ है इसमें आपके जो डीमेट अकाउंट के सोलह के सोलह डिजिट जो है बेनिफिशरी अकाउंट नंबर के जो ऑप्शन है इसी में आपको जो है फिलअप कर देना है। कोई भी क्यूरी हो मेरे से पूछ लेना, डाउट में नहीं रहना। इसके बाद में पेज को और ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आप देखोगे कि जो है बिड शेयर यानी इसका जो है एक जो है कितना की क्वांटिटी है एक लोट में, तो हंड्रेड की है तो हंड्रेड यहाँ शो कर देगा। अमाउंट यानी हमेशा कोई भी आईपीओ जब जो है ओपन होगा उसमें दो, एक मिनिमम अमाउंट और एक जो है मैक्सिमम अमाउंट। तो आपको आईपीओ जो है हमेशा ये ध्यान रखने वाली बात है कि हमेशा आपको जो है आईपीओ जो है वो अपर यानी जो मैक्सिमम अमाउंट होता है वही यहाँ पर फिलअप करना है। यानी आपको जो है शेयर जो आपने फिलअप कर दिया कि 100 मिनिमम लोट साइज 100 का है, तो अगर आप इसे ज़्यादा भी अप्लाई करना चाह रहे हो तो 200, 300, 400, 500 यानी 100 के गुणक में ही आपको जो है ये शेयर लगाने हैं। और यहाँ पर जो है प्राइस कर दिया। प्राइस अगर आप नहीं करते हो तो cut off price, cut off price का मतलब मैक्सिमम प्राइस जो है ऑटोमेटिक ही ले लेगा। इसके बाद में 100 इंटू वन फोर्टी टू यानी चौदह हज़ार दो सौ रुपये जो है आपके अकाउंट में होना चाहिए। आईपीओ अप्लाई करने से पहले अकाउंट में पैसे भी चेक कर लेना है। कई बार हम आईपीओ जल्दबाजी में आईपीओ लगा तो देते हैं, आईपीओ जो है फिर बोले आईपीओ लगा नहीं क्योंकि हमारे अकाउंट में जो है पैसे ही नहीं होता। तो ये चीज़ें जो है पहले ही ध्यान रखने वाली बात है कि मैं कितना लगा रहा हूँ और उसके हिसाब से जो है बैंक में पैसा है या फिर नहीं है। तो ये चीज़ें आपको जो है ध्यान रखने वाली बात है। अगर आप 100 से ज़्यादा शेयर खरीदना चाहते हो तो फिर इसमें आप 200, 300, 400, 500 जो है करें और हमेशा जो है मैक्सिमम प्राइस है उसी पर आईपीओ अप्लाई करें। इसके बाद में फैसिलेटर कोड, फैसिलेटर कोड में फैसिलेटर कोड है उसके ऊपर क्लिक करना है, प्रोसीड के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। एक बार इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा, you are about to place in IPO order, इसको आपको जो है कंफर्म कर देना है। तो जैसे ही आप इसको कंफर्म करोगे, कंफर्म करते ही हमारा जो है आईपीओ अप्लाई हो गया। तो दोस्तों बहुत ही ईजी तरीका है, आपको कहीं भी किसी भी प्रकार की कोई भी डाउट हो तो मेरे से पूछ लेना, मैं जितना हो सकेगा आपकी पूरी हेल्प करूंगा, परंतु गलत नहीं करना क्योंकि नहीं तो आईपीओ जो है आपका रिजेक्ट हो जाएगा। आपका डीमेट अकाउंट नहीं समझ में आ रहा है, एनएसडीएल में है, सीडीएसएल में है, डीपी नेम है, कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है, मेरे से पूछ लेना, मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा। और जैसे ही आप कंफर्म करोगे इस तरह का जो है सक्सेसफुली का मैसेज आ जाएगा, एप्लीकेशन नंबर आ जाएगा और ट्रांजैक्शन नंबर आपको जो है शो कर देगा। फिर भी दोस्तों मैं एक बार फिर कह रहा हूँ, आईपीओ के रिगार्डिंग किसी भी प्रकार की क्यूरी हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा। वीडियो देखने के लिए सभी का धन्यवाद, thank you.
दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.